नहीं जीत पा रहे हैं वर्ल्ड कप बहुत टाइम से, इसलिए jay shah साहब बदल रहे हैं अप्रोच। क्या PM Narendra Modi और Amit Shah बनेंगे टीम इंडिया के नए Head Coach?
भाई क्या बोल रहा है, ऐसी मार पड़ेगी आ जाएगी तुझे मोच।
अरे मोच कहां, मतलब पैरों में मार रहे हो ना, फिर तो ठीक है, फिर तो ये तो आदत है हमें। लेकिन अगर आप अभी जो Head Coach के लिए टीम इंडिया के लिए जो एप्लीकेशन खोले थे BCCI ने, अगर आप उनके एप्लीकेशन पढ़ने लगोगे तो पता यह चलेगा कि लगभग तीन हजार या शायद उससे भी ज्यादा जो एप्लीकेशन आई थी वो फेक थी। और उसके अंदर किन किन लोगों ने अप्लाई करा है,
भाई साहब उस PM Modi, Amit Shah, और तो और मैं तो कह रहा हूँ कि साथ साथ ये डॉली चाय वाला भी, ये क्यों फ्री थे, वड़ा पाव गर्ल ये भी फ्री, ये भी डाल देती है एप्लीकेशन।
कर तो सकते थे। हो सकता है कि इन्होंने इन्होंने ही बनाए हो ये फेक वाले, हो सकता है इन्होंने डॉली चाय वाला ने बोल दिया अब तो मैं माइक्रोसॉफ्ट वाले को चाय पिला रहा हूं।
हो सकता है। देखो मैटर सीरियस है
तो अब मैं जो है मोदी साहब का भी नाम लिख सकता हूं, बंदा कहां से कहां पहुंच गया।
बिल्कुल। 27 मार्च, 27 मई सॉरी एंड डेट थी एप्लीकेशन सबमिट करने की। इस बार सहवाग सर ने नहीं भेजी एप्लीकेशन, नहीं तो अखबारों में आ जाता था।
यार दिक्कत ये हुई है कि हर बारी जो इतने टाइम से बात हो रही थी ना कि कोच बनेंगे कोच बनेंगे, लास्ट टाइम जब राहुल द्रविड़ साहब के टाइम पे बात हुई थी तब भी बहुत लोगों ने अप्लाई करा था।
हम्म
Virendra Sehwag साहब से बात हुई थी, बाहर के भी कई कोचेस थे जिनसे बात हुई थी, टॉम मूडी उस टाइम पे थे और, और भी कुछ लोग मेरे अभी दिमाग में एकदम से याद नहीं आ रहा है।
हाँ कोई चक्कर नहीं, पर बहुत सारे बाहर के लोग थे।
लेकिन उस टाइम पे उस टाइम पे सहवाग साहब भी बड़े फ्रंट रनर चल रहे थे, लेकिन अचानक से आपको पता चलता है कि राहुल द्रविड़ साहब को जो है वो मौका दे दिया गया है।
हम्म
इस बार ये बातें चल रही थी कि भाई पहले तो ऑस्ट्रेलियन वाले कि इनको कोचिंग देंगे, पहले उन्होंने जाके चौड़े में बोल दिया जी हम तो इंटरेस्टेड ही नहीं है jay shah, हाँ माइट, हम तो इंटरेस्टेड ही नहीं है माइट, चाहे वो लैंगर हो चाहे वो पॉन्टिंग हो माइट।
माइट, हम्म
लेकिन फिर क्या jay shah साहब के ईगो पे आ गई, कहते तुम इंटरेस्टेड नहीं हो, अबे हमने पूछा कब है तुमसे, तुम दिखाओगे इंटरेस्ट, हम फेंकेंगे पैसा तो तुम आओगे।
कि हम्म मतलब जय शाह, jay shah एकदम वो थ्री इडियट्स के जय शाह साहब बिल्कुल थ्री इडियट्स के वीरू सहस्त्रबुद्धे बन गए थे।
साहब साहब हाँ ये वही बात है, अब तुमसे पूछा है किसी ने।
तुम कौन, तुम कौन? हाँ।
लेकिन दिक्कत यह है कि अभी जो डेडलाइन ही खत्म हो गई है, अक्सर बता देते थे कि जो भी बड़े लोग आते थे, जो भी लोग अप्रोच करते थे, उनके नाम थोड़े सामने आने शुरू हो जाते थे कि भाई कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं आ रही है।
हाँ, पर अभी नाम भी नहीं आ रहा, कुछ नहीं आ रहा। अच्छा एक वीडियो ये भी सर्कुलेट हो रहा है, वायरल हो रहा है, जिसमें कलकत्ता फाइनल जब जीती है उसमें jay shah गंभीर के पीछे पीछे जा रहे हैं कि अरे भैया जरा सुन तो लो, थोड़ा सुनिए तो सही, अरे रुकिए तो सही।
हाँ करेक्ट, अरे अरे उस अरे हाँ एक उसके साथ, लेकिन साथ में एक और ये भी आ रही है कि वो अपना jay shah साहब आए हैं और गंभीर साहब को ऐसे हाथ वाथ मिलाया एकदम, अरे कंग्रेचुलेशन कंग्रेचुलेशन, अरे झप्पियां वप्पियां डाली हैं एकदम बढ़िया एकदम साथ में।
हाँ। हाँ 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 फिर फिर
मैं कहा, अब अब डन समझे, इस इस दोस्ती को रिश्तेदारी में बदल दें। फिर पता नहीं उसके बाद तो बात नहीं है ना, कैमरा माइक बंद कर रखा था क्योंकि रोहित रोहित भाऊ की एक बार आ गई थी ना माइक ऑन करते हुए सारी बाहर आ गई थी, तो फिर उन्होंने कहा बड़े बेशरम लोग हैं
देखो ऐसा है, अब दो चीजें हैं। हाँ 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 तो अब किंग खान ने जो है उनको ब्लैंक चेक दे दिया था gautam gambhir को कि 10 साल तक तू हमारे साथ रहेगा। हम्म एक तरफ कलकत्ता है रसगुल्ले और एक तरफ पूरी इंडियन टीम का क्या कहते हैं, और कोई मीठा बढ़िया नाम लो जो आपको पसंद हो, लड्डू।
यार। यार गुलाब जामुन, बहुत बढ़िया, आपने बोल देते हैं अपनी बेसन की बर्फ़ी बोल देते जो लेके आए थे।
अरे क्या लाया हूं मैं बर्फी होशियारपुर की तरफ, उसकी बाद में बात करेंगे।
हाँ।
पर खैर देखो अपॉर्चुनिटी बहुत तगड़ी है गंभीर सर के पास।
ये लेकिन गंभीर सर के पास तो है और मतलब सारी बातें चल भी रही हैं कि भाई इनके पास अब ये मौका रहेगा कि टीम इंडिया चुने या फिर टीम कोलकाता चुने या फिर अगर बाय चांस इन्होंने, अब क्योंकि इस बार वो लड़ नहीं रहे ना, इलेक्शन नहीं लड़ रहे हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि बीजेपी का साथ छोड़ के टीएमसी की तरफ़ चले जाए तो उनके दिमाग में आए कि भाई फिर तो मुझे कोलकाता ही रहना पड़ेगा, कोई बात नहीं देखी जाएगी।
हाँ ना, हम्म ये देखो सियासी मोड़ लिया जा रहा है अब यहाँ पे।
अरे वो डिटेल में हम दूसरे वीडियो में बात करेंगे, ने, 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 नेताजी आएँगे, नेताजी आएँगे वो लेके वो डिटेल में बात करेंगे आपसे इस बारे में।
ऐसा कैसा सियासी खेल खेल रहे हैं मेरे साथ। हाँ नेताजी ने पूरी इसकी तफ्तीश कर ली है, जद्दोजहद चल रही है, वो एकदम करेक्ट रिपोर्ट आपकी तरफ पेश करेंगे।
यार लेकिन नेहरा जी, नेहरा जी, वेयर इज नेहरा जी?
हाँ where is he might be he might be ड्रिंकिंग नारियल पानी, इट्स टू हॉट ना।
उन्होंने अप्लाई नहीं करा क्या? या हाँ ये बात भी सही है, हीट वेव चल रही है।
हम्म, वो अपने कच्चे बनियान में मस्त ड्राइंग रूम में बैठे नारियल है और नैकर, नैकर में।
नैकर है भाई साहब, क्या कच्छे बनाने की बात कर रहे हो? नैकर, नैकर, नैकर पहन के आते हैं
हाँ तो देखो मुद्दे की बात यह है कि अभी तो कोई नाम पास में नहीं आया है। वर्ल्ड कप के तुरंत बाद कोच को लेना होगा
भाई। Sachin, Sachin Tendulkar, M S Dhoni, इन अच्छा फेक है ये भी है।
फेक वाले में फेक ही होगा। देखो तेंदुलकर जी और धोनी साहब ऐसे नहीं है कि वो एप्लीकेशन देनी पड़ेगी उनको, उनको बुलाया जाएगा तो वो आएंगे।
हाँ, Harbhajan Singh, Virendra Sehwag, अच्छा सारे फेक हैं, बताओ।
अच्छा वो फेक है सारे, फिर फेक है सारे। ना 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 जी देखो आजकल डीप फेक का जमाना है, तो ये भी बहुत डीपली फेक किया जा रहा है चीजें।
अच्छा जी, मैं तो ये सोच रहा हूँ कि narendra modi मतलब फेक एप्लीकेशन बनाने के लिए भी लोगों ने narendra modi जी और Amit Shah जी का नाम लिखा है, यहाँ भी राहुल गांधी जी का नाम नहीं भेजा किसी ने।
मोदी जी यहाँ पे भी नहीं भेजा किसी ने।
ए यार मतलब कि क्या, क्या मैं खैर ज्यादा नहीं जाएंगे इस पे।
चलो ऑन दैट नोट आप बता सकते हैं कि कमेंट सेक्शन में कि क्या जी जी जो हैं वो इंडियन टीम के जी बन सी बन सकते हैं कि नहीं बन सकते, H C head coach, या फिर नेहरा जी हैं, गंभीर जी हैं, भज्जू पा भी एक ऑप्शन है, बट
H C head coach यार पता नहीं उन्होंने अप्लाई किया भी है कि नहीं किया, क्योंकि BCCI ने इंटरेस्ट ही शो नहीं किया था लास्ट टाइम।
हाँ जी जी
तो ये एक बात है, आपके हिसाब से कोच कौन बन सकता है? क्या मोदी जी अच्छे कोच रहेंगे, <laughs> Amit Shah जी अच्छे कोच रहेंगे, या फिर योगी जी को लाना पड़ेगा बढ़िया कोचिंग के लिए?
हाँ बाकी देखो हमेशा क्रिकेट और पॉलिटिक्स का जो है मेल रहता ही है।
टाइट कर देंगे वैसे, अगर योगी जी आ गए टाइट तो कर देंगे, वो ज्यादा हो जाएगा।
अरे हाँ ये तो है, ज़्यादा हो जाएगा, एकदम साफ कर देंगे जैसे हमारा।
<laughs> आ, आगे चल, आप ही बता दो, छोड़ो यार ये ये सब तो मजाक वाली बातें हो जाती हैं।
हाँ आप बताओ जी, बाकी ऐसे वीडियोस के लिए देखते रहिए हमारा चैनल zee switch। मेरा नाम है रमित, देखते रहिए स्विच।
<laughs> मैं हूं अभिषेक, स्विच।